नमस्कार, मैं हूँ मास्टर निशाद और आप सभी देख रहे हैं मैनपुरी म्यूजिक स्कूल का यूट्यूब चैनल आज मैं आपको टीच्मेंट आप के बारे में कुछ बताने जा रहा हूँ मेरे पिता गुरू पंडेत अवद किशूर पंडे टीच्मेंट अप्लिकेशन पर संगीत सिखा रहे हैं संगीत की शिक्षा दे रहे हैं लाइव वीडियो कॉल पर वो सिखा रहे हैं तो एक बहुत ही अच्छा मादियम है जिसके थूरू स्टूडेंट्स लाइव उनसे सीख सकते हैं उनसे ग्यान ले सकते हैं लैताल का, मौरनी वोकल रियाज का, हार्मोनियम के अलंकारों का और संगीत की बहुत ही मईन बारीक्षियों का ठीक है तो आज मैं उसके बारे में कुछ एक information है, कुछ एक update है जो मैं देना चाहता हूँ जो मेरे पिता गुरू ने मुझे कहा कि मैं आप सब तक पहुंचाऊं यह information उसकी classes का schedule थोड़ा सा change हो रहा है और कुछ classes के numbers less हो रहे हैं तो मैं आपको उसका थोड़ा सा schedule बता देता हूँ कि Monday से Tuesday यानि Monday Tuesday दो दिन classes होंगी 8 से 10 सवेरे और शाम को 4 से 6 यानि 2 घंटा सवेरे, 2 घंटा शाम में अब यही classes Monday Tuesday को भी हो रही है, Wednesday Thursday को भी हो रही है और Saturday Sunday को भी हो रही है Friday उसमें off है, यानि शुकरवार उसमें छुटी रहे की, शुकरवार को कोई class नहीं है इस हिसाब से ये 6 classes आपको मिलती है, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Saturday और Sunday ये 6 दिन आपको classes मिल रही है, 8 से 10, 4 से 6 और यही 8 से 10, 4 से 6 आपकी classes रहेंगी अब इसमें जो classes हैं, इसमें एक खास बात जानने की हमें ये है कि इसमें एक class में सिर्फ और सिर्फ 20 students ही enroll कर सकते हैं उससे ज़्यादा enroll नहीं करेंगे अब पहले इसमें कोई limit नहीं रखी थी पिता जी ने, कि जितने students आ रहे थे और उनकी classes ले रहे थे, उनने चीजने बता रहे थे और निशल्क थी तब तो ये, उसमें कोई fee भी नहीं थी अगर कोई अपने हिसाब से कुछ गुरुदक्षणा देना उसमें चा रहा था वो दे रहा था, बगरना पिता जी ने वहाँ कोई शल्क नहीं रखा था उसके बाद कुछ समय बाद उन्होंने कहा कि चली आप अगर कुछ देना चाते हैं तो सब लोग क्योंकि एक गुरुदक्षणा की परंपरा होती है बहुत minimum शल्क है मेरे खियल से इतना कम है तो कोई क्लास लेगा भी नहीं आपकी लेकिन पिता जी कर रहे हैं क्योंकि उनकी दरिया दिली है वो सिखाना चाहते हैं संगीत को, उनका मकसद वो है पैसा कमाना मकसद नहीं है, सिखाना उनका मकसद है तो एक class में 20 से जाधा students enroll नहीं करेंगे ये भी उन्होंने नियम कर दिया है क्लासे लेते समय बहुत थोड़ी दिख्कत आती है अगर जाधा students हो जाते हैं सबको time नहीं मिल पाता है और जो student एक class में आ चुका है वो दूसरी class में नहीं आएगा ताके हर व्यक्ति को chance भी ले ये उन्होंने एक नया नियम रखा है हर class में अलग भी students होने चीए कोई भी student repeat नहीं होगा ठीक है इस चीज का सबसे ज़्यादा खयाल रखें और जो classroom IDs है उसके लिए आप उनके whatsapp पर संपर करें whatsapp number आपको screen पर आ रहा है इस पर उन्हें whatsapp message करें और वहां उनसे classroom IDs लें और जो कुछ भी information है वो आप सब वहां पर लें उनके whatsapp से भी जुड़ें ताकि कोई भी information अगर आप तक पहुचाना है यानि की teachment app से जुड़ रहा है उसको whatsapp से जुड़ना भी ज़रूरी है तो वहां भी संपरक आप कर लीजे classes आपको मैंने बताई दिया है Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Saturday, Sunday होंगी Friday off रहेगा 8-6 सवेरे 4-6 शाम में अब ये 2-2 घंटे में आपको सारी चीज़े cover हो रही है इसमें आपको रियाज cover हो रहा है सवेरे का इसमें अलंकार आ रहे हैं सारे syllabus जो आता है हमारा जो राइगे है अलंकार, thought, scales वो सब cover हो रहा है तालें वो सारी उसमें सिखा रहे हैं लाइकारियां सिखा रहे हैं मेरे ख्याल से ये सब information मैंने cover कर दिया लेकिन एक सबसे important बात मैं आपको बता दूँ ये सारी information अभी के लिए valid है June, May ये जो महिना है इसके लिए valid है इसके बाद हो सकता है ये चीजें change हो तो अगर ये वीडियो आप उसके बाद देख रहे हैं तो एक बार आप confirm कर लीजिएगा fee structure भी, classes के timing भी और एक class में कितने students आ सकते हैं वो भी, हैना ये एक बार मैं फिलहाल की information आपको दे रहा हूँ ठीक है तो मेरे खाल से आप समझ गए होगे ऐसे ही Manpuri Music School के channel को देखिए इसमें बहुत सारे lessons अवेलेबल हैं बहुत सारी चीजे अवेलेबल हैं और सुनील कुमार जो singer है जो student है पिदाजी के उन्होंने भी कई सारे गीत इसमें गारेख हैं उन्हें भी आप सुने है ना WhatsApp से जुड़ें उनके और सीखते रहें और देखते रहें संगीत प्रवाहवर्ड को भी और Manpuri Music School को भी धन्यवाद